Welcome back guys. सबको याद होगा मैंने काफी टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने तुमको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताया था जो कि पूरे पोकेमॉन वर्ल्ड में सिर्फ एक ही पोकेमॉन कर सकता है। वो वीडियो तुम लोग को ऑब्वियसली बहुत पसंद आई थी। आज हम लोग वैसा ही कुछ ऐश के पोकेमॉन के ऊपर देखने वाले हैं, यानी कि हम देखेंगे कुछ ऐसी टॉप 6 चीजें जो कि भाई सिर्फ और सिर्फ पूरे पोकेमॉन वर्ल्ड में ऐश के पोकेमॉन ही कर सकते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होगी। इसके अलावा इसको और इंटरेस्टिंग बनाने आज भाई हमारे चैनल पर आया है पोकेडॉन, तो यार बहुत मजा आने वाला है। पोकेडॉन के चैनल की लिंक बाय the way तुमको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
और नंबर 6 यूनिक अटैक्स। तो ऐसे काफी सारे पोकेमॉन अटैक्स है जो कि सिर्फ और सिर्फ ऐश के पोकेमॉन ही यूज कर सकते हैं और उन अटैक्स का किसी और पोकेमॉन ने कभी भी पोकेमॉन एनिमे में यूज नहीं किया है। जैसे कि ऐश के लुकारियो का रिवर्सल, ऐश के नॉक्टाउल का एक्स्ट्रा सेंसरी, ड्रैकोविश का फेशियस एंड हेराक्रॉस का एंड्यूर और स्लीप टॉक, पिगनाइट का फायर प्लेज। और फिर आते हैं दो जी मूव। सबसे पहले आता है ऐश के लाइकन रॉक का स्प्लिंटर स्टॉर्म शार्ट। ये जी मूव यार सच में काफी स्ट्रॉन्ग था। एंड फिर आता है ऐश के पिकाचू का 10 मिलियन थंडरबोल्ट। ये मूव ऐश के पिकाचू का सिग्नेचर जी मूव है, तो डेफिनेटली इसको किसी और ने यूज नहीं किया है। तो हाँ, ये सारे वो अटैक्स थे जो कि ऐश के पोकेमॉन के सिवा किसी और पोकेमॉन ने यूज नहीं किए हैं।
नंबर 5, ऐश के टॉर्टेरा का इवॉल्व होने के बाद वीक हो जाना। अब यार हमने एनिमे के अंदर इतने सारे अलग अलग ट्रेनर्स को देखा है जिनके पास इतने मस्त मस्त पोकेमॉन्स होते हैं, और यार हमने हमेशा देखा है कि एनिमे के अंदर जब भी किसी ट्रेनर का या फिर ऐश का ही कोई पोकेमॉन ले लो, जब वो इवॉल्व होता है तो वो बहुत ज़्यादा पावरफुल बन जाता है। जैसे कि अब ऐश का जब फ्रोगेडियर था तो वो पावरफुल था, लेकिन जब ग्रेनिंजा बन गया तो भाई वो नेक्स्ट लेवल पावरफुल बन गया। सेम एग्जाम्पल और भी बहुत सारे पोकेमॉन के लिए है, लेकिन यहाँ पे यार ऐश के पोकेमॉन ने भाई पहली बार ऐसा ये कर दिखाया था जो कि और किसी पोकेमॉन ने नहीं किया था, कि लिटरली ऐश का जो भाई टॉर्टेरा है वो जब अपने फर्स्ट स्टेज में था टर्टविग, तो वो एकदम बेस्ट था। टॉर्टेरा जो अपने सेकंड स्टेज में आया, यानी कि भाई जो उसका सेकंड स्टेज रहता है ग्रोटल, उसमें आया तो थोड़ा सा वीक हो गया। फिर टॉर्टेरा बनने के बाद भाई वीक हो गया, मतलब एक्चुअली भाई इसका बिल्कुल उल्टा चल रहा था। टर्टविग वाले स्टेज में भाई वो बिल्कुल बीस्ट था, इतना पावरफुल था, फिर जैसे जैसे इवॉल्व होता गया वो वीक होता गया। और ऐसा भाई और किसी के पोकेमॉन ने आज तक नहीं किया जो कि भाई ऐश के टॉर्टेरा करके दिखाया है। तो ये भाई एक अचीवमेंट भी है, लेकिन हाँ थोड़ा बुरा भी है कि भाई वो वीक हो गया इवॉल्व होने के बाद, जबकि उसको बहुत स्ट्रांग बनना चाहिए था।
नंबर 4, पिकाचू का ग्राउंड टाइप पोकेमॉन को डिफीट करना। वेल, ये तो आपको पता होगा कि इलेक्ट्रिक टाइपिंग ग्राउंड टाइप के खिलाफ वीक होती है और इलेक्ट्रिक टाइप मूव्स का ग्राउंड टाइप पोकेमॉन के ऊपर असर नहीं होता। बट यार ऐश के पिकाचू ने ये भी करके दिखाया है। सबसे पहली बार ऐश का पिकाचू इस चीज को ऐश वर्सेस ब्लेन बैटल में करता है, जहाँ पे उसकी बैटल ग्राउंड और रॉक टाइप के पोकेमॉन राइडॉन के साथ होती है और साथ में राइडॉन के पास लाइटनिंग रॉड एबिलिटी भी होती है। बट फिर भी इस एपिसोड में ऐश अपने पिकाचू को राइडॉन के हॉर्न पे एम करने बोलता है और फिर ऐश का पिकाचू राइडॉन के हॉर्न पे थंडरबोल्ट का यूज करता है और इससे राइडॉन को डैमेज होता है, जिसके बाद वो फेंट हो जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए था। और पोकेमॉन की फर्स्ट मूवी यानी कि म्यूटू स्ट्राइक्स बैक में ऐश का पिकाचू एक गोलेम को डिफीट कर देता है और यहाँ पे भी उसने थंडरबोल्ट का यूज किया था। और ऐसे आपको और भी काफी सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। तो हाँ यार, ऐश का पिकाचू काफी स्पेशल है क्योंकि वो ग्राउंड टाइप पोकेमॉन्स को भी डिफीट कर सकता है अपने इलेक्ट्रिक टाइप मूव्स का यूज करके।
नंबर 3, ऐश के पोकेमॉन का दूसरे टाइप के मूव्स को यूज़ करना। अब यार जैसे कि हम लोग जानते हैं, अब एक पोकेमॉन है तो वो ज़्यादातर सिर्फ अपने टाइप के मूव्स को यूज़ कर सकता है। मतलब एक fire type Pokemon obviously water type move नहीं यूज़ कर सकता, ये बिल्कुल एक कॉमन सी चीज़ है। लेकिन भाई ऐश के पोकेमॉन ने चीज़ बिल्कुल गलत साबित कर दी, वो लोग एक्चुअली कर सकते हैं। यहाँ पे तुम ऐश के बल्बासौर को देख सकते हो, ये ग्रास टाइप पोकेमॉन है जो कि वीक होता है फ्लाइंग से, और ये खुद फ्लाइंग टाइप का मूव यूज़ कर रहा है। ये व्हर्लविंड यूज़ करता है, वो भी एक एपिसोड में नहीं, दो दो बार इसने भाई ये अटैक को यूज़ किया था। और एक एपिसोड में तो भाई ये डिग अटैक का भी यूज़ करता है। तो सोच सकते हो यार, मतलब ऐसे अलग अलग टाइप के मूव्स का यूज कर रहा है बल्बासौर। इसके अलावा इस सीन में तुम देख सकते हो ऐश का वाटर टाइप का स्क्वाटल फायर टाइप का फ्लेम थ्रोअर मार रहा है। इसके अलावा भाई सबको ऐश के सोलो का थंडर आर्मर तो याद ही होगा, जहां पे भाई उसने ऐश के पिकाचू का इलेक्ट्रिक टाइप अटैक से लिया था, फिर उसी से मूव बना दिया था। मतलब यार उस पर वो वीक है, फिर भी यार पता नहीं कैसे उसने उसका मूव बना दिया। तो भाई मतलब ये चीज़ तो सिर्फ ऐश के पोकेमॉन ही कर सकते हैं और कोई भी ये सब नहीं कर सकता।
और नंबर 2, बिना इवॉल्व हुए अपने एवोल्यूशन को हराना। तो ज़्यादातर पोकेमॉन इवॉल्व होकर स्ट्रॉन्ग बनने में विश्वास रखते हैं, बट ऐश के पोकेमॉन थोड़े अलग हैं, जैसे कि पिकाचू या फिर बल्बासौर जो कि इवॉल्व होना नहीं चाहते एंड बिना इवॉल्व हुए भी वो लोग अपने इवॉल्व फॉर्म से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और ऐश के ऐसे काफ़ी सारे पोकेमॉन है जिन्होंने बिना इवॉल्व हुए अपने इवॉल्व फॉर्म को हराया है, जैसे कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट के एपिसोड 10 में ऐश के स्नाइविनर ट्रिप के सर्वाइन को डिफीट किया था। और फिर Pokemon episode battle in the sky में ऐश के फ्लेचिंडर ने डिफीट किया था मोरिया के टेलन फ्लेम को। और फिर ऐश के ब्यूजल ने क्रैशर वेक के फ्लोटजेल को हराया था। ऐश के टोराकैट ने अपने इवॉल्व फॉर्म यानी कि इंसिनरॉर को हराया था ऐश वर्सेस कुकुई बैटल में। और फिर यूनोवा में ऐश के टेपिक ने अपने पुराने ट्रेनर के इम्बोर को हराया था। और ऐश के रॉकरफ ने ओलिविया के लाइकन रॉक को भी डिफीट किया है। और फिर ऐश के राउलेट ने हाउ के डार्क ट्रिस और डेसिडुआई दोनों को हराया है। और फिर फाइनली ऐश का पिकाचू जिसने अपने इवॉल्व फॉर्म को काफी बार हरा रखा है। सबसे पहले पिकाचू ने लेफ्टिनेंट सर्ज के रायचू को डिफीट किया था और फिर सिनो में उसने एक ट्रेनर के रायचू को डिफीट किया था। और फिर finally Ash versus Tierno battle में वो एक और बार रायचू को डिफीट करता है। तो हाँ यार, ऐश के पिकाचू ने टोटल 3 बार अपने इवॉल्व फॉर्म को हराया है और ये सिर्फ और सिर्फ ऐश के पोकेमॉन ही कर सकते हैं, इसीलिए ये नंबर 2 पे आता है।
Number 1, bond evolution. हम सब लोग जानते हैं कि भाई ऐश का जो ग्रेनिंजा है ये बॉन्ड इवॉल्व हो सकता है, और आज से पहले हमने ऐसी चीज़ कभी भी नहीं देखी थी, ये बॉन्ड इवॉल्व टाइप की चीज़। हमको अब जाके भाई ये सब पता चला है कि भाई बॉन्ड इवॉल्व होने के लिए एक ट्रेनर और पोकेमॉन का भाई बॉन्ड काफ़ी अच्छा होना चाहिए, उनकी भाई दोस्ती काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। और भाई फिर सब लोग जानते हैं बॉन्ड इवॉल्व होने के बाद पोकेमॉन कितना ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पावरफुल बन जाता है। आज तक पूरे एनिमे के अंदर हमने सिर्फ और सिर्फ ऐश के ग्रेनिंजा को देखा है जो कि बॉन्ड इवॉल्व हुआ है। ऑब्वियसली हम वो वाले ग्रेनिंजा को नहीं भूल सकते जो कि हमने एक एपिसोड के अंदर देखा था, लेकिन ऑब्वियसली अब तो वो भाई एग्जिस्ट करता नहीं है, तो उसको लेने का कोई फायदा भी नहीं है। तो अभी करंटली देखा जाए सिर्फ ऐश का ही एक ग्रेनिंजा है जो कि बॉन्ड इवॉल्व हो सकता है, उसके अलावा और किसी के पास भी भाई ये चीज़ नहीं है बॉन्ड इवॉल्व वाली। पूरे पोकेमॉन वर्ल्ड में सिर्फ ऐश का ग्रेनिंजा हो सकता है बॉन्ड इवॉल्व, जो कि सोच सकते हो एक कितनी ज़्यादा बड़ी बात है कि एक इतनी स्पेशल टाइप की चीज़ पूरे वर्ल्ड में सिर्फ और सिर्फ ऐश के पोकेमॉन के पास है। तो यार ये बहुत ही सही है, और बॉन्ड इवॉल्व भाई हम सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसीलिए इसको नंबर 1 पर रखना ही था।
वेल, अगर तुम लोग को वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाकी Pokedon2 के चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको जाके सब्सक्राइब करो। मैं मिलूंगा तुमसे ऐसे किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए भाई तुम ऐसी और चीज़ें बता सकते हो कमेंट में जो कि सिर्फ ऐश के पोकेमॉन के पास हो। Bye bye.